Twenty twenty एक ऐसा साल रहा है सभी के लिए जो कोई भी भुला नहीं सकता। आप भी हो, मैं भी हूँ, किस कोई भी इस साल को भुला नहीं सकता, क्योंकि इस साल में सिर्फ एक चीज़ बचा है तो वो है ये कि दुनिया ख़त्म नहीं हुई। बस ये छोड़ के बाकी सब हो चुका है ट्वेंटी ट्वेंटी में। कोई मर जाता है, कोई मतलब यार पैंडेमिक्स आते हैं और कहीं पर तो डिजास्टर्स ही होते हैं। ये सब होने के बाद अगर अब कोई बचा है तो आप देख रहे हो इस वीडियो को, यानी आप अभी भी इस वीडियो को देख रहे हो, यानी आप सर्वाइव करके आगे बढ़े हो। और हाँ, इस वीडियो को बनाते बनाते हुए भी मुझे बहुत सोचना पड़ा कि इतना सब कुछ हो गया है ट्वेंटी ट्वेंटी में, तो एक सेकंड भी देरी ना करते हुए शुरू करते हैं। अकेला इंसान ही नहीं जो ट्वेंटी ट्वेंटी से परेशान था, वहां पर काफ़ी सारे जानवर थे जो ट्वेंटी ट्वेंटी से काफ़ी परेशान थे। हालांकि उनको मतलब बात करने तो नहीं आता ना, उनको पता ही थोड़ी होगा ट्वेंटी ट्वेंटी क्या है। पर ऑस्ट्रेलिया बुश फायर एक ऐसा चीज़ भाई जो कि काफ़ी सारे जानवरों को स्ट्रगल करना पड़ा। शायद मतलब बहुत सारे जानवर तो मर ही चुके होंगे। इतना सब होने के बाद भी कुछ कुछ जानवर बचे होंगे ऑस्ट्रेलिया में। तो समझ लीजिए भाई, सिर्फ एक इंसान ही नहीं था जो स्ट्रगल कर रहा था, बहुत सारे जानवर भी स्ट्रगल कर रहे थे। उसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया बुश फायर ही नहीं, beirut explosion और उसके साथ साथ ताल वॉल्केनो इरप्शन, ये दोनों भी चीज़ें हो चुकी है ट्वेंटी ट्वेंटी में। यार नहीं यार, ट्वेंटी ट्वेंटी ने एक भी ऐसा चीज़ नहीं छोड़ा जो एक इंसान, जानवर, एक हर लिविंग थिंग स्ट्रगल हो। यानी यार ट्वेंटी ट्वेंटी काफ़ी बुरा रहा है, पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन मतलब आ गया है। मतलब यार देखेंगे कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन कैसा रहेगा। दोस्तों, आप सभी को पता होगा कोविड नाइनटीन पैंडेमिक क्या है। इसी के वजह से एक पूरा मैनकाइंड सफर हो रहा था, कोई भी बाहर नहीं जा पा रहा था, किसी के रिलेटिव्स प्रॉब्लम थे, यानी रिलेटिव्स मर जा रहे थे, किसी का बेटा, किसी का माँ, किसी की पत्नी, किसी का पति, बहुत सारे लोग मर रहे थे, एक के बाद एक पक्षियों की तरह उड़ते उड़ते आ रहे थे। पर इसी के साथ साथ जिसको कोविड नाइनटीन मतलब डिजीज होता भी नहीं था, वो इस डर से मर जाता था कि भाई कहीं उसको ना हो जाए, और वो सुसाइड कर लेता था खुद को। हर कोई इस वजह से मतलब यार बहुत सारे लोग इस वजह से डिप्रेशन में चले गए, स्पेशली बच्चे। बच्चों ने इस चीज से काफी स्ट्रगल किया और कोई भी बाहर नहीं जा पा रहा था, और बच्चे तो नॉर्मली बाहर जाते हैं, इस वजह से बच्चों को सबसे ज्यादा डिप्रेशन आ गया और कोई भी कुछ से बात नहीं करना चाहता था। और हाँ, घर पे रहने की वजह से काफ़ी सारे लोग फ़ोन एडिक्टेड हो गए और इसके ऊपर से जब भी एक इंसान पूरा खुलना चाहता है, एक मैदान में आना चाहता है, खुले ग्राउंड में, तभी एक नया वायरस आता है जो कि है कोविड ट्वेंटी। और ये बोलता है भाई बेटा अब तो तू गया। पर भाई इंसान हार तो नहीं मानता ना, अभी भी हमें सर्वाइव करना है। We should fight with the COVID twenty guys. तो मतलब यार मतलब बहुत सारे चीजें हो गए हैं ट्वेंटी ट्वेंटी में। अब यार फिर से मैं कह रहा हूँ ट्वेंटी ट्वेंटी वन आ चुका है, देखते हैं अब कैसा होगा। Black lives matter, justice for Floyd. दोस्तों ये सारे स्लोगन्स आपने बिल्कुल सुने होंगे ट्वेंटी ट्वेंटी में, क्योंकि ये सारे स्लोगन्स एक चीज़ की वजह से आए जो कि है जॉर्ज फ्लॉयड की डेथ, जिसे बिना मतलब के मारा गया यू एस में। और हाँ, मुझे पता है कि बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पर काले लोगों को दूसरे दर्जे के नागरिक के तरह देखा जाता है। वो अभी भी हो रहा है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में भी होगा और ट्वेंटी ट्वेंटी टू में भी होगा, क्योंकि इसको कोई बदल नहीं सकता, क्योंकि इंसान का मेंटेलिटी बहुत घटिया हो चुका है अभी भाई। मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी का यहाँ पर कुछ भी मतलब नहीं बनता। फिर भी जॉर्ज फ्लॉयड की वजह से बी एल एम बाहर आया, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। पर मुझे इस बात से दुख हो रही है कि जॉर्ज फ्लॉयड का डेथ हुई। और हाँ, मैं फिर से कहता हूँ कि ट्वेंटी ट्वेंटी वन में शायद कुछ अलग होगा, यानी मतलब इंसान बदले, शायद बदल सकता है इंसान को, शायद मौका मिलकर वो बदले, या फिर और ऐसे अत्याचार हो एक काले इंसान के ऊपर। दोस्तों ट्वेंटी ट्वेंटी में काफ़ी पॉपुलर और अच्छे लोगों की डेथ हुई, उनमें से मेरे कुछ फेवरेट लोग भी हैं। फर्स्ट कोबे ब्रायंट और जिएना ब्रायंट। कोबे ब्रायंट को अगर आप जानते हो, यानी आप एक बास्केटबॉल फ़ैन हो या फिर आप नॉर्मली जनरल नॉलेज रखते हो, क्योंकि कोबे ब्रायंट जो है काफ़ी बड़े बास्केटबॉल प्लेयर है और अच्छे खेलते थे। वो और उनकी बेटी जिएना ब्रायंट, उन दोनों की डेथ हुई। और मेरे फेवरेट और शायद आपका भी फेवरेट हो ब्लैक पैंथर यानी चैडविक बोसमैन की भी ट्वेंटी ट्वेंटी में डेथ हुई। मतलब यार मतलब ट्वेंटी ट्वेंटी में कितने लोगों को ले गया यार। और आपके शायद आपका फेवरेट sushant singh rajput, rishi kapoor, irrfan khan और S P Balu Subramaniam. Guys S P Balu Subramaniam आप नहीं जानते होंगे, वो एक फेमस सिंगर है टॉलीवुड में। और काफ़ी सारे ऐसे लोग हैं जो ट्वेंटी ट्वेंटी में मर गए। दोस्तों इन सब की डेथ हमें ये मतलब सूचना देती है कि ट्वेंटी ट्वेंटी काफ़ी मतलब यार अब यार मेरे को ऐसा लग रहा है कि ट्वेंटी ट्वेंटी एक श्रापित साल था। श्रापित साल मतलब यार ट्वेंटी ट्वेंटी सबसे घटिया साल था मेरे लिए।
काफ़ी सारे इंडस्ट्रीज इस ट्वेंटी ट्वेंटी में गिर गए, हर किसी को ट्वेंटी ट्वेंटी ने नीचे लाया। दोस्तों अगर आप कहते हो सिनेमा इंडस्ट्री गिर गया था, स्टॉक मार्केटिंग इंडस्ट्री गिर गया था और शेयर मार्केटिंग इंडस्ट्री भी गिर गया। एक तरफ काफ़ी सारे डायरेक्टर्स इसमें लगे थे कि भाई सिनेमा निकालेंगे सिनेमा निकालेंगे, पर ये नहीं सोच रहे थे कि काफ़ी सारे लोग मर रहे थे। और स्टॉक मार्केटिंग में कोई भी इन्वेस्ट नहीं किया क्योंकि किसी को भी नहीं लगा कि आगे जाकर ये सब चीज़ें बढ़ेंगे। और कोई भी शेयर मार्केट, स्टॉक मार्केट में कहीं भी इन्वेस्ट नहीं किया क्योंकि सबको लग रहा था दुनिया ख़त्म होने वाली है, क्योंकि इतना डिप्रेशन में लगाया ट्वेंटी ट्वेंटी ने। आप समझ सकते हो, मतलब आप समझ सकते हो नहीं, आप जेले हो ये इस सब चीज़ें को, मुझे पता है और मैं भी जेला हूँ। मुझे लगता है ट्वेंटी ट्वेंटी में कुछ होगा, कुछ चमत्कार होगा यार, हम इन सारे चीज़ों से बाहर निकल पाएंगे शायद, मतलब निकलने चाहिए। हर कोई रोमांच और हर मतलब मज़ेदार चीज़ से स्टार्ट करता है, पर बीच में गलतियां होकर इंसान गिरता है, उठता है और काफ़ी सारे चीज़ों से सीखता है, और वही सिखाया ट्वेंटी ट्वेंटी ने। हालांकि ट्वेंटी ट्वेंटी काफ़ी बुरा साल था, पर एक बात तो सिखा कर चला गया कि वो ये कि कभी हमें हार नहीं मानना चाहिए। जिस तरफ ट्वेंटी ट्वेंटी सबसे बुरा साल था, उसी तरफ उसने एक इंसान को मजबूत बना दिया। मतलब हर चीज़ से वो लड़ सके, हर चीज़ का सामना कर सके, ये उसने हमारे दिलों में बिठा दिया। हालांकि ट्वेंटी ट्वेंटी काफ़ी बुरा है, पर फिर भी हम ट्वेंटी ट्वेंटी को मिस करते हैं। मतलब यार ये सिली लगता होगा, पर ट्वेंटी ट्वेंटी मिस तो करेंगे ही, क्योंकि उससे पहले काफ़ी सारे साल थे जो हम जी चुके हैं। और ट्वेंटी ट्वेंटी वन फिर से मैं आपको कहता हूँ happy new year. दोस्तों यहाँ पर वीडियो ख़त्म हो गई है और ट्वेंटी ट्वेंटी भी ख़त्म हो गई है। वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आपको अच्छा लगा है तो, और शेयर कर दीजिए ताकि सबको पता चले कि ट्वेंटी ट्वेंटी में कितने सारे पागल चाले और एड़े चाले हो गए हैं। और दोस्तों इस वीडियो को मतलब इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब बटन दिखेगा, उसको दबाकर फिर एक बेल आइकन का ऑप्शन आएगा, उसको ऑल पर सेट कर दीजिएगा। और गाइस मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में एक अच्छे टॉपिक के साथ। और मैं और एक बार मतलब इतने बुरे सालों के बारे में वीडियो नहीं बनाना चाहता, तो एक अच्छे टॉपिक के साथ मिलूंगा। तब तक के लिए गुड बाय।